पटौदी के नवाब सेफ अली खान ने करवाई अपने आलिशान महल की सेर तस्वीरों में देखा पटौदी पैलिस का कोना-कोना आठ सो करोड के महल की चकाचान देखकर दंग रह जाएंगी आँखे ये तस्वीरे हैं सैफ अली खान के आलिशान पटादी पैलेस की सैफ अली खान के पुष्टैनी महल के चर्चे दूर दूर तक होते हैं यो तो कई बार आपने पटादी पैलेस की तस्वीरे देखी होंगी बॉलिवुड फिल्मों से लेकर करीना, सोहा और सबा के सोचल मीडिया अकाउंट्स तक में इस शांदार महल की जलक देखने को मिलती है अब एक बार फिर पटौधी पैलिस की चर्चा हो रही है और वज़ा है सैफ अली खान पटौधी के नवाब सैफ अली खान ने विरासत में मिले अपने सालिशान महल की सैट जो करवाई है एक ऑनलाइन शॉपिंग वेबसाइट के लिए शूट किये गए आड में सैफ ने अपने महल का कोना कोना दिखाया है इस एड में आप महल के गार्डन में लगे फाउंटेन से लेकर भव्य कोरिडोर और इस पैलिस के महल जैसे कमरे तक देख सकते हैं पटौधी परिवार ने इस महल में अपनी कई पीडियों से जुड़ी अनमोल यादों को भी संजो कर रखा हुआ है बाहर से पटौधी पैलिस ऐसा दिखता है इसके ठीक सामने है पत्थर का बना ये बड़ा सा फाउंटेन जो महल के एंट्रिंस की खुबसूरती में चार चान लगाता है पूरे महल में ब्लाक एंड वाइट मार्बल से बने चेक पैटिन की फ्लोरिंग है बड़े बड़े जूमर छट से लेकर फ्लोर तक लटके परदो ने इस भव्य महल को क्लासिक टच दिया है इस तस्वीर में सैफ अपने महल के एक रूम में खड़े हैं दर्वाजे के दोनों तरफ वुडिन रैक्स हैं जिन पर पुरानी तस्वीरों को फ्रेम करके लगाया गया है इस तस्वीर में देखिए महल का बड़ा सा कोरिडोर इस कोरिडोर के दोनों तरफ कई वुडिन टेबल्स रखी हैं जिन पर पटौधी परिवार के सदस्यों की तस्वीरों को बेहत करीने से फ्रीम करके सजाया गया है एक दिवार पर सैफ के अबू मनसूर अलिखान की पुरानी तस्वीरे लगाई गई है इस तस्वीर में आप सैफ को अपने अब्बा की सुनहेरी यादों को बेहत प्यार से निहारते होए देख सकते है पटौधी पैलिस में सैफ का फेवरिट जोन है ये जी हाँ लाइब्रेरी सैफ को किताबे पढ़ने का कितना शौक है ये तो सब जानते हैं अपने मुंबई वाले घर में भी सैफ ने लाइब्रेरी बनवाई हुई है तो पटौधी पैलिस में लाइब्रेरी ना हो ऐसा तो हो ही नहीं सकता सैफ के इस लेटिस्ट विग्यापन में आप पटौधी पैलिस के कई आलिशान कमरों को देख सकते हैं पतौदी पैलेस की डिजाइनिंग बहुत बहतरीन है, फूरे पैलेस को सफेद रंग से रंगा गया है, इसकी वास्तू शेली किनॉट प्लेस की इमारतों से प्रिभावित है, पैलेस को बहुत ही खुबसूरती से सजाया गया है, सैफली खान का ये पैलेस करीब 10 एकड में फ बना हुआ है, साथ ही कई सारे अस्तबल, गयराज और खेल के मैदान भी बने हुए है, कहा जाता है कि पतौदी पैलेस की कीमत 800 करोड रुपे के करीब है, इस पैलेस को इबराहिम कोठी के नाम से भी जाना जाता है, नवा परिवार का ये महल हर्याना के गुरूग्राम से 26 किलोमीटर दूर अरावली की पहाडियों में है, पैलेस के चारों तरफ हर्याली है, अरावली पहाडियों में बसा पतौदी पैलेस 200 साल पुराना है